Hello दोस्तों, welcome back to my new video. तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम देखेंगे सुचविता का लास्ट एपिसोड जो कि शुगा ने अपने बेस्ट फ्रेंड एल कैपिटेक्सन और जैंग यू जोंग के साथ शूट किया था। तो दोस्तों ये एपिसोड बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। इस एपिसोड में आप देखोगे कि शुगा दिल के कितने ही अच्छे इंसान हैं एंड शुगा ने कैसे अपने फ्रेंड के हार्ड डेज में उसकी हेल्प करी। इसी के साथ शुगा और एल कैपिटेक्सन, जिसका रियल नेम यी जोंग है, तो उनका साथ में ये लास्ट सुचविता एपिसोड बहुत ही ज़्यादा अच्छा और फनी है। तो चलिए बिना किसी देरी के एक्सप्लेनेशन को स्टार्ट करते हैं। तो शो स्टार्ट होता है और शुगा कहता है कि इतने स्पेशल डे में अपने किसी इम्पोर्टेंट पर्सन के साथ होने पर आज का दिन और भी ज़्यादा स्पेशल बन गया। फिर इसके बाद शुगा ये जुआंग का इंट्रोडक्शन देता है, जहाँ ये जुआंग ने लिखा होता है कि उसका ऑक्यूपेशन मतलब काम है शुगा का बेस्ट फ्रेंड फॉर एवर बन के रहना। फिर इसके बाद ये जुआंग शो पर आता है तो शुगा इनका welcome करने के लिए उठता है, पर फिर तुरंत ही शुगा कहने लगता है कि मैं तुमसे हर दिन मिलता हूँ तो तुम्हें इंट्रोड्यूस करने में अजीब लग रहा है। फिर इसके बाद ये जुआंग का इंट्रोडक्शन दिखाया जाता है कि उसने शुगा के साथ मिलकर B T S के कितने सारे सॉन्ग प्रोड्यूस करे और लिखे हैं। फिर इसके बाद शुगा बताता है कि आज ये जुआंग लगभग सात से आठ साल के बाद कैमरे पर इस तरह से शूटिंग कर रहा है, वो भी शुगा के लिए। फिर इसके बाद क्योंकि शुगा और ये जुआंग हमेशा एक दूसरे के साथ काम करते हैं विदाउट मेकअप, बिल्कुल कंफर्टेबल होकर, तो आज एक दूसरे को ऐसे मेकअप में देखकर ये दोनों हंसने लगते हैं। फिर ये जुआंग कहता है कि मैंने तुम्हें आज तक कभी भी मेरे सामने फुल मेकअप में नहीं देखा है, तो इसीलिए आज लग रहा है जैसे मेरे सामने एक आइडल बैठा है। तो शुगा कहता है कि कम ऑन, तुम भी तो एक आइडल हो। फिर शुगा ये जुआंग की लाई हुई ड्रिंक देखता है और फिर फूड सर्व हो जाता है और फिर ये दोनों खाना पीना स्टार्ट कर देती हैं। कि तभी यहाँ ये जुआंग बताता है कि आज के दिन के लिए मैं दो दिन से डाइट कर रहा था ताकि आज मेरा फेस पफी ना लगे। फिर इसके बाद शुगा कहता है कि वर्ल्ड टूर के लास्ट डे वाले दिन जब मैं लास्ट सॉन्ग को परफॉर्म कर रहा था तो उससे पहले मैंने अपने कान में कुछ सुना था कि मैं न्यूंगी I love you, ये तुमने कहा था ना। तो ये जुआंग हंसने लगता है और कहता है कि हाँ हाँ मैंने कहा था। फिर इसके बाद ये दोनों शुगा जो लास्ट कॉन्सर्ट वाले दिन रोया था इसके बारे में बात करते हैं। शुगा कहता है कि जब मैं रो रहा था तब बैक स्टेज में भी सब लोग मेरे साथ रो रहे थे। तो ये जुआंग कहता है कि हाँ, उस दिन को लेकर मुझे तुम्हें कुछ बताना है। लास्ट डे जब तुम डियर my friend song को गाते वक्त रोने लगे थे तब उस मोमेंट को मैं आज तक नहीं भूल पाया हूँ। मैं कॉन्सर्ट के वक्त तुम्हारी पूरी सिंगिंग को सुन रहा था, पर इस सॉन्ग को गाते वक्त जब तुम रुक गए तो मुझे लगा कि कुछ तो गड़बड़ है। फिर मैंने तुम्हें ऐसे रोते हुए देखा। तो शुगा कहता है कि नहीं, मैं ऐसे तो नहीं रो रहा था। फिर ये जुआंग कहता है कि तुम्हें रोता हुआ देखकर तुरंत मेरी आंखों में भी टीयर्स आ गए थे। तो शुगा कहता है कि इसमें रोने वाली क्या बात थी। तो ये जुआंग कहता है कि जब दो हज़ार सत्रह में हम डियर my friend song पर काम कर रहे थे तब उस टाइम हम दोनों ही बहुत हार्ड डेज से गुजर रहे थे।
दो हज़ार सत्रह में B T S तो अच्छा कर रहा था पर मिन युंगी उस टाइम हार्ड टाइम से गुजर रहा था और मैं भी इस टाइम अपनी लाइफ के डार्केस्ट टाइम में था क्योंकि उस टाइम मैंने अपनी सिंगिंग के करियर को छोड़ा था। तो जब ये सॉन्ग डियर my friend इतने बड़े स्टेज पर तुम गा रहे थे और तुम रोने लगे तो इसीलिए मुझे भी रोना आ गया, पर अगर तुम ना रोते तो शायद मैं भी ना रोता, पर मैंने तुमको पहली बार मेरे सामने रोता हुआ देखा तो इसीलिए मुझे रोना आ गया। और तुम्हें याद है ना कि उस हार्ड टाइम में हम साथ में बैठकर खाते पीते थे और एक बार मैं तुम्हारे घर आया था तुमसे बात करने, तो उस दिन जब मैं अपने घर जा रहा था तब शायद तुम्हें याद नहीं होगा, पर तुम्हें इतना लोवेस्ट टाइम में देखकर मैंने तुम्हारे गेट के बाहर से तुम्हें बोला था कि युंगी क्या तुम श्योर हो कि तुम अकेले रह पाओगे। तो ये सब कुछ उस लास्ट कॉन्सर्ट वाले दिन मैं सोचने लगा कि पहले हम कितने हार्ड टाइम में थे बट आज हम अच्छा कर रहे हैं। तो ये सब सोचकर मैं मेरे टीयर्स को रोक नहीं पाया और मुझे रोना आ गया। फिर इसके बाद शुगा यीजुआंग से कहता है कि हमारी फ्रेंडशिप कैसी हुई, फैंस इसके बारे में जानना चाहते होंगे, तो इसके बारे में अब तुम स्टार्टिंग से बताओ। फिर ये जुआंग बताता है कि मैंने एट्थ क्लास में सिंगिंग करना स्टार्ट किया था एंड एक बार मैंने मेरे पेरेंट्स के सामने कैरोके पर गाया था तो सभी को मेरी सिंगिंग बहुत पसंद आई थी। तो मुझे उस टाइम लगा था कि मुझे सिंगर बनना चाहिए और क्योंकि मुझे सिंगिंग पसंद थी तो इसीलिए मैंने singing show the great birth में पार्ट लिया था जहाँ के जज बैंग पीडी थे। फिर यी जुआंग बीस ट्रेनीज में तो सेलेक्ट हो गया था पर टेन ट्रेनीज में वो सेलेक्ट नहीं हो पाया था एंड फिर इसे लगा था कि अब तो मेरा कुछ नहीं हो सकता है। और तभी ली जुआंग को लियोन कंपनी से ऑफर आया था जहाँ आयु पहले से ही काम कर रही थी, तो ये जुआंग ने इस कंपनी को ज्वाइन कर लिया और ऐसे ही ये जुआंग का डेब्यू हुआ एज अ सिंगर। फिर इसके बाद ये बताते हैं कि क्योंकि B T S का डेब्यू ली जुआंग के बाद हुआ था तो इसीलिए जब B T S अपना फर्स्ट म्यूजिक बैंक परफॉर्म कर रहे थे तब शुगा ये जुआंग से मिला था। फिर इसके बाद ये जुआंग अपनी लाइफ की एक बहुत बड़ी बात रिवील करता है कि एक टाइम पर ये जुआंग को कुछ न्यूरोलॉजिकल प्रॉब्लम हो गई थी जिसकी वजह से वो अपनी सिंगिंग की वॉइस भूल गया था एंड ये जुआंग से सिंगिंग नहीं हो पा रही थी। एंड ये जुआंग के साथ जो हुआ उसका ना ही तो कोई ट्रीटमेंट था और ना ही कारण, एंड उसे शायद ये किसी ट्रॉमा की वजह से हुआ था एंड इसीलिए ली जुआंग अपने कोई सिंगिंग करते वक्त की क्लिप्स भी नहीं देख पाता था। एंड फिर जब टू थाउजेंड फिफ्टीन और सिक्सटीन के अराउंड ली जुआंग ने डिसाइड किया कि अब वो सिंगिंग नहीं कर सकता है, तब उस टाइम ली जुआंग शुगा से मिला था जब B T S अपने सॉन्ग रन का प्रमोशन कर रहे थे। एंड फिर शुगा बताता है कि उस टाइम हम चोंगदान रेस्टोरेंट में मिले थे एंड मुझे याद है कि उस टाइम तुमने मुझे अपने बारे में और अपनी टीम के बारे में बताया था और उस टाइम तुमने मुझे अपने कुछ सॉन्ग भी सुनाए थे एंड मैं जो सॉन्ग लिख रहा था वो मैंने तुम्हें दिखाया था और क्योंकि उस टाइम तुम एक सॉन्ग राइटर थे तो मैंने तुमसे कहा था कि हम टच में रहेंगे, पर फिर तुमने किसी दूसरी कंपनी के साथ साइन कर लिया, जिसे सुनकर ली जुआंग हंसने लगता है और शुगा से सॉरी बोलता है एंड सुचविता के एडिटर बैकग्राउंड में रन सॉन्ग बजा देते हैं। फिर इसके बाद शुगा कहता है कि पर तुम उस टाइम सिंगिंग करना चाहते थे और मैं भी चाहता था कि तुम सिंगिंग करो, और इसीलिए एक बार जब हम ड्राइविंग कर रहे थे तब मैंने तुमसे कहा भी था कि अगर तुम सिंगिंग करना चाहते हो तो उसके लिए पहले तुम्हें अपनी वॉइस फिक्स करनी होगी, क्योंकि तुम तभी सिंगिंग कर पाओगे। और मैंने तुमसे ये भी कहा था कि तुम्हारे हॉस्पिटल का जितना भी बिल होगा उसे मैं पे करूँगा और तुम धीरे धीरे करके मुझे पैसे वापस कर देना। मैंने तुमसे ये सब कहा था, तो क्या तुम्हें ये याद है? तो ये जुआंग कहता है कि हाँ मुझे याद है, उस टाइम मैंने जो कार में फील किया था उसे मैं आज तक नहीं भूल पाया हूँ। आज हम बहुत अच्छे फ्रेंड हैं, पर उस टाइम टू थाउजेंड सिक्सटीन में हम सिर्फ एक बिजनेस फ्रेंड थे और उस टाइम तुमने मुझे जिस तरह से ये सब बातें कही थी ड्राइविंग करते वक्त, तुमने जब खुद मुझसे ये सब फ्रीली आगे रखकर बात कही कि मैं तुम्हें सिंगिंग करते हुए देखना चाहता हूँ पर तुम ऐसे सिंगिंग नहीं कर सकते हो, तो ये बात मेरे पेरेंट्स ने भी मुझसे आज तक नहीं कही थी। तुमने जब मुझसे कहा था कि तुम्हें अच्छा लगता है जब मैं सिंगिंग करता हूँ, तो इसीलिए मैं चाहता हूँ कि तुम्हारी वॉइस जल्दी से वापस आ जाए। मैं तुम्हारे हॉस्पिटल का बिल पे करूँगा, तुम सब कुछ छोड़कर बस अपना ट्रीटमेंट करवाओ। तो जब मैंने ये सब सुना था तब मेरी आंखों में थोड़े से आंसू भी आ गए थे और मैं विंडो से बाहर देखकर रोने लगा था। फिर ये जुआंग शुगा से पूछता है कि तुम्हें नहीं पता है ना कि मैं उस दिन रोया था? तो शुगा कहता है कि मैं तो ड्राइविंग कर रहा था। फिर ये जुआंग कहता है कि पर तुमने जिस तरह से ये सब मुझसे कहा था मैं बहुत टच्ड हुआ था। तो शुगा कहता है कि मैंने भी सिंगिंग यंग एज से स्टार्ट करी थी और इसीलिए मुझे लगता है कि एक म्यूजिशियन म्यूजिक बनाना तब छोड़ता है जब उसके सॉन्ग सुनने के लिए कोई नहीं होता है। पर तुम्हारे साथ ये केस नहीं था, तुम सिंगर बने क्योंकि तुम सिंगिंग करना चाहते थे, पर किसी अननोन रीज़न की वजह से तुम ऐसा नहीं कर पाए, तो मैं बस तुम्हारी हेल्प कर रहा था, पर ऐसा नहीं हुआ, तुम सिंगिंग नहीं कर पाए तो तुम मेरी कंपनी वापस आ गए। जिसे सुनकर ली जुआंग हंसने लगता है। फिर शुगा कहता है कि तुमने मुझसे कहा था कि युंगी मेरी हेल्प करो और इसीलिए मैंने सोचा कि अब तुम सिंगिंग तो कर नहीं सकते हो, तो क्यों ना मैं तुम्हारा एज अ सॉन्ग राइटर क्यों ना डेब्यू करा दूँ। और तब तुमने मेरे लिए देंग सॉन्ग बनाया था, जो कि ये जुआंग कहता है कि हाँ तुमने मुझे बताया कि मुझे क्या करना है और मैंने तुम्हें सॉन्ग बनाकर दे दिया। तुम्हारी वजह से ही मैं पहली बार बिगेट में आया था सॉन्ग मिक्स करने। और दोस्तों देंग जो कि B T S का ऐसा सॉन्ग है जिसमें B T S ने अपने हेटर्स को करारा जवाब दिया है। पर दोस्तों इस सॉन्ग के पीछे की स्टोरी शुगा ने इसमें बताई थी जो कि बहुत ही ज़्यादा फनी है। तो शुगा बताता है कि जब मैं मेरे मेंबर्स के साथ पहली बार यू एस गया था बिलबोर्ड म्यूज़िक अवार्ड को अटेंड करने, तो उस वक्त यू एस में टाइम बताने के लिए हम एक कार्ड गेम खेल रहे थे, पर हम में से किसी को भी वो गेम नहीं आता था और इसलिए हम बार बार देंग देंग बोल रहे थे। और यहीं से मुझे इस सॉन्ग का आइडिया आया और मैंने सोचा कि क्यों ना एक देंग नाम से सॉन्ग बनाए, और मैंने इसकी देंग लाइन भी रिकॉर्ड कर ली थी। तो दोस्तों क्या आपने कभी सोचा था देंग जैसे पॉपुलर सॉन्ग का आइडिया शुगा को कार्ड गेम की वजह से आया होगा?
फिर इसके बाद शुगा कहता है कि मैंने तुम्हें पोटेंशियल देखा था और इसीलिए मैंने तुम्हारे साथ इस सॉन्ग पर वर्क किया एंड आर्मी को भी ये सॉन्ग बहुत पसंद है। फिर तुम हमारी एजेंसी में आ गए और तुमने आने के बाद बहुत मेहनत करी, तुमने टी एक्स टी के साथ भी काम किया, पर मुझे याद है कि तुम मुझे ऐसे देखकर कहते थे कि युंगी अब मैं थक गया। फिर शुगा कहता है कि फिर टू थाउजेंड एटीन में और टू थाउजेंड नाइनटीन में हमने डी टू एल्बम पे वर्क किया था और तभी यहाँ यीजवांग खाना खाने में इतना मगन हो जाता है कि उसका माइक गिर जाता है, जिसे देखकर शुगा हंसने लगता है और बैकग्राउंड में गाना बजता है माइक ड्रॉप। और शुगा इस मौके का फ़ायदा उठाकर तुरंत अपने स्पॉन्सर्ड फूड का प्रमोशन करने लगता है और शुगा कहता है कि देखा तोसिम कितना अच्छा फूड है, इससे माइक भी गिर जाता है। फिर इसके बाद ये दोनों वापस से डी टू एल्बम पर आती हैं। फिर यहाँ ये दोनों तेजविता सॉन्ग के बारे में बात करते हैं और शुगा बताता है कि उसके माइंड में इस तरह से तोचविता सॉन्ग बनाने का आइडिया आया था एंड उसके पास सिर्फ एक वीक था, अगर एक वीक में ये लोग सॉन्ग ना बनाते तो ये सॉन्ग रिलीज़ भी ना हो पाता और इसीलिए शुगा ने यीजवांग को सॉन्ग दिया और यीजवांग को ये सॉन्ग बहुत पसंद आया। एंड फिर इन दोनों ने एक वीक के अंदर ही इतना अमेजिंग सॉन्ग बनाकर रख दिया। फिर इन दोनों ने शुगा और आयु के सॉन्ग एट पर साथ में वर्क किया और फिर यहाँ से यीजवांग का गोल्डन एरा स्टार्ट हो गया, क्योंकि इसके बाद यीजवांग ने another famous song that that पर वर्क किया। फिर यीजवांग और भी बहुत सारे के पॉप ग्रुप के साथ एज अ सॉन्ग राइटर और प्रोड्यूसर वर्क करने लगा। फिर शुगा यीजवांग से पूछता है कि इतना सारा काम करके अब तुम्हें कैसा लगता है, तो यीजवांग कहता है कि इस टाइम मैंने बहुत सारे पॉपुलर सॉन्ग पे वर्क कर रखा है, पर टू थाउजेंड सिक्सटीन में जब मैं अचानक से ही सिंगिंग नहीं कर पा रहा था एंड फिर मैंने सॉन्ग राइटर बनने का सोचा तो मुझे लगा नहीं था कि मैं कभी यहाँ तक भी पहुँच पाऊँगा और इसीलिए मैं हमेशा कहता हूँ कि तुमने यानी युंगी ने मुझे बनाया है। तो शुगा कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है। और फिर शुगा यहाँ बताता है कि यीजवांग शुगा को अप्पा यानी कि डैड बोलता है। तो यीजवांग कहता है कि ये बात मैंने मेरे डैड से भी बोल रखी है कि डैड आपने यीजवांग को बनाया है इसीलिए आप मेरे डैड हो, पर शुगा ने एल कैपिटेक्सन को बनाया है इसीलिए वो मेरा दूसरा डैड है। फिर शुगा कहता है कि मैंने तुम में बहुत ज़्यादा पोटेंशियल देखा था और इसीलिए तुम यहाँ पर हो, पर मुझे याद है कि मैंने तुमसे कहा था कि मुझे डैंग सॉन्ग इस स्टाइल में चाहिए और तुमने एक वीक के अंदर सॉन्ग बनाकर दे दिया। तो जब मैंने ये देखा तो, तो इसीलिए मैंने तुम्हारे साथ काम करना शुरू कर दिया। फिर यीजवांग बताता है कि जब मैं तुम्हारे साथ पहले वर्क करता था तो तुम्हारे साथ काम करना मुश्किल होता था, क्योंकि तुम कभी भी डिटेल में नहीं बताते थे कि मुझे करना क्या है। तुम बस कहते थे कि तुम्हें पता है ना कि क्या करना है, पर मुझे सच में उस टाइम नहीं पता था कि मुझे क्या करना है। पर अब तुम्हारे साथ छः सात साल काम करने के बाद अब जब तुम कहते हो ना कि तुम्हें पता है, तब मैं कह सकता हूँ कि हाँ मुझे पता है।
फिर ये दोनों हंसने लगते हैं और शुगा कहता है कि तुम्हारे साथ काम करना बहुत ईजी है क्योंकि मैं सुबह काम करता हूँ और तुम रात को और तुम रात को और इसीलिए मैं सबसे कहता हूँ कि मेरे काम करने की service twenty four seven open है, क्योंकि जब मैं जगा हूँगा तब मैं काम करूँगा, पर जब मैं सो जाऊँगा तब तुम काम करोगे। फिर ये जुआंग कहता है कि मैंने पहली बार इस शूट के लिए रात की जगह दिन में काम किया है कुछ दिन तक, ताकि मेरा फेस पफी ना लगे। तो शुगा कहता है कि इसमें बड़ी बात क्या है। तो ये जुआंग कहता है कि मैं बहुत सालों के बाद कैमरे पर आने वाला था ना, इसलिए। फिर शुगा कहता है कि वैसे तुम्हारे साथ मैं बहुत जल्दी काम कर लेता हूँ, मैं तुम्हें सॉन्ग देता हूँ और नेक्स्ट डे तुम सॉन्ग कंप्लीट करके मुझे दे देते हो। हमने अभी तक शायद बीस से तीस सॉन्ग साथ में बनाए हैं। फिर शुगा यीजुआंग से पूछता है कि क्या तुम्हें मेरे साथ काम करने में कभी मुश्किल आई है। तो यीजुआंग कहता है कि शुगा जब तुम मुझे सॉन्ग देते हो तो सॉन्ग को लेकर मेरे माइंड में भी एक आइडिया होता है, तो जब मैं तुम्हें मेरा आइडिया बताता हूँ तो तुम कभी-कभी मना कर देते हो, तो इसीलिए पहले मैं कभी-कभी इससे स्ट्रेस्ड हो जाता था क्योंकि हमारे ओपिनियन इतने अलग थे, पर अब मैं ऐसा बिल्कुल भी फील नहीं करता हूँ क्योंकि तुम हमेशा सही रहते हो। अगर तुम मुझसे कहोगे कि ये जुआंग वन प्लस वन फाइव होता है तो मैं इसे भी मान जाऊंगा और कहूँगा कि अच्छा अभी तक मैं इसके बारे में गलत जानता था। जिसे सुनकर शुगा बहुत ज़्यादा हंसने लगता है। फिर ये दोनों वापस से शुगा के वर्ल्ड टूर पर आ जाते हैं। शुगा कहता है कि जब मैं टूर की प्रैक्टिस कर रहा था तब तुम हमेशा मेरी प्रैक्टिस को देखकर ये कहते थे कि युंगी तुमने अच्छा किया, और मुझे लगता था कि क्या तुम भी स्टेज पर परफॉर्म करना चाहते हो, और इसीलिए मेरे दिमाग में आइडिया आया था कि मुझे तुम्हें स्टेज पर लेकर जाना चाहिए, और इसीलिए मैंने तुमसे कहा था कि तुम मुझे फाइनल कॉन्सर्ट में ज्वाइन करो। फिर ये जुआंग कहता है कि हाँ ये सच है, तुम्हें सोलो स्टेज पर परफॉर्म करते हुए देखकर मेरा भी मन होता था स्टेज पर जाने का, पर उस टाइम मेरे पास एक नया रोल था, मैं वहाँ स्टाफ की तरह था, इसलिए मुझे वैसे ही रहना चाहिए था। पर फिर तुमने मुझसे पूछा कि क्या तुम मेरे फाइनल कॉन्सर्ट के डी जे बनोगे, तो इसके लिए मैं तुम्हारा बहुत ग्रेटफुल हूँ। तो शुगा कहता है कि अगर तुम्हें जो करना है वो तुम्हें करना चाहिए। फिर शुगा कहता है कि अभी भी बैंडमेट मुझसे पूछते हैं कि हम फिर से ये सब कब करेंगे। तो ये जुआंग कहता है कि हाँ, फाइनल कॉन्सर्ट ख़त्म हो जाने के बाद मुझ में एक नया पैशन आया था डीजेइंग का, मुझे ऐसा लगता था जैसे मुझे ये करना है। युंगी ने सही कहा था, मुझे as a D J hard work करना चाहिए, मैं युंगी का डीजे डुओ बनना चाहता हूँ। मुझे सच में ये करके बहुत खुशी हुई थी। मैं हमेशा तुम्हारे डार्क स्टूडियो में तुम्हारे साथ काम करता हूँ, तो इसीलिए पहली बार आर्मी के साथ इंटरैक्ट करके इतने बड़े वेन्यू में डीजेइंग करने में मुझे बहुत प्रेशर भी फील हुआ था। तो शुगा कहता है कि हाँ, फर्स्ट डे तुम प्रेशर में थे, पर नेक्स्ट डे तुमने बाल बांध कर जो कमाल किया है ना, फिर शुगा कहता है कि आज मैं पहली बार ये बोलने जा रहा हूँ, पर वर्ल्ड टूर करते वक्त मुझे भी बहुत प्रेशर फील हुआ था क्योंकि मैंने पहले कभी भी सोलो कॉन्सर्ट नहीं किया था एंड एजेंसी के लिए भी ये पहला टाइम था और इसीलिए मैंने प्रोडक्शन में काफ़ी ज़्यादा डिटेल रखी थी और मैं सच में बहुत डरा हुआ फील कर रहा था। एंड क्योंकि मैंने ये सब पहले नहीं किया था इसलिए मैं वर्ल्ड टूर नहीं कर सकता हूँ, मैं ये भी नहीं बोल सकता था। मुझे स्ट्रॉन्ग रहना था और इसीलिए मैं खुद से कह रहा था कि हाँ मैं कर सकता हूँ। मेरे टूर की प्रिपरेशन मेरे लिए बहुत टफ थी, पर इस प्रोसेस से गुजरने के बाद और अपने फाइनल कॉन्सर्ट करते वक्त मैं ये कह सकता हूँ कि ये एक परफेक्ट टूर था क्योंकि सबने इसमें काम करते वक्त बहुत इंजॉय किया है। पर इस तरह की रिस्पॉन्सिबिलिटी सर पर रखना बहुत टफ होता है। फिर ये जुआंग कहता है कि आर्मी को लगता होगा क्योंकि हमने साथ में टूर किया है इसलिए कॉन्सर्ट के बाद हम साथ बैठकर बातें और ड्रिंक करते होंगे, पर हमने ऐसा कुछ भी नहीं किया है। हम अकेले ही अपना टाइम स्पेंड करते थे अपने होटल के रूम में। कॉन्सर्ट के बाद जब मैं बोर होता था तो मेरा मन होता था कि मैं तुम्हारे रूम में आकर तुमसे बात करूं, पर क्योंकि मैं तुम्हारा फ्रेंड हूँ इसीलिए मैं जानता हूँ कि टूर करते वक्त तुम बहुत ज़्यादा प्रेशर में थे और तुम हार्ड टाइम से गुजर रहे थे और तुम्हें डर भी था। फिर शुगा कहता है कि क्योंकि तुम मेरे साथ थे और तुमने पूरा बिहाइंड the scene देखा है तो इसीलिए तुम जानते हो कि उस टाइम मैं वीक पड़ने की सिचुएशन में नहीं था, पर मेरे लिए ये इतना भी हार्ड नहीं था क्योंकि मैंने टूर को बहुत इंजॉय करा है। मुझे टूर करते वक्त ही समझ आया कि मैं बहुत सारे जनरा के सॉन्ग बना सकता हूँ, जो मैं करना चाहता था मैंने वो सब कुछ किया और मैंने टूर को बहुत इंजॉय करा है और एक हिस्ट्री बनाने के लिए ही हमने डी डे टूर किया है। और फिर येचुआंग कहता है कि हाँ तुम्हारा वर्ल्ड टूर बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल गया। और फिर इस बात पर ये दोनों चीयर्स करते हैं। फिर इसके बाद शुगा येचुआंग से पूछता है कि हम दोनों दस साल से एक साथ काम कर रहे हैं एंड इन दस साल में तुम्हारी ज़िंदगी में बहुत सारे उतार चढ़ाव आए हैं, तो अब टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर में तुम कैसा फील करते हो? क्या अब तुम ईज और रिलैक्स फील करते हो? क्योंकि अब तुम मुझे जब मैं तुमसे पहली बार मिला था तब से बहुत ज़्यादा ईज में लगते हो। तो ये जुआंग कहता है कि हाँ अब मैं अच्छा फील करता हूँ। टू थाउजेंड थर्टीन में मैं बहुत अच्छा था, मुझे लोग पसंद थे, मेरे लिए वर्ल्ड बहुत ही ब्यूटीफुल था, मैं खुश रहता था और उस टाइम मैं बहुत ज़्यादा बातें करता था एंड एनर्जी में रहता था। पर फिर जिन लोगों को मैं पसंद करता था उनसे मुझे इतने सारे धोखे मिले एंड फिर मैं सिंगिंग भी किसी अननोन रीज़न की वजह से नहीं कर पाया। मेरे साथ ये सब एक साथ हो गया था और इसीलिए मैंने इंसानों को इग्नोर करना स्टार्ट कर दिया था। तो शुगा कहता है कि हाँ जब मैं तुमसे पहली बार मिला था तब तुम्हें लोगों से मिलना पसंद नहीं था। तो ये जुआंग कहता है कि हाँ मैं ऐसा हो गया था और इसीलिए मैं तुम्हारे लिए बहुत ग्रेटफुल फील करता हूँ क्योंकि जब मैं अकेला था एंड अपने लाइफ के बुरे टाइम में था तब तुम्हारी ही वजह से मैं वापस से एक ब्राइट पर्सन बन पाया। तो शुगा कहता है कि मैं भी इन सब से गुजर चुका हूँ, तो इसीलिए हम एक दूसरे को समझ पाए। मैं देख सकता हूँ कि अब तुम बहुत चेंज हो गए हो एंड अब तुम रिलैक्स और कॉन्फिडेंट फील करते हो। और फिर यहाँ यीजुआंग शुगा से कहता है कि युंगी मैं तुम्हें कभी भी नहीं छोड़ूंगा, जिसे सुनकर शुगा हंसने लगता है। और फिर इनकी साथ में एक छोटी सी जर्नी दिखाई जाती है। इसके बाद शुगा अपने शो का लास्ट क्वेश्चन यीजुआंग से पूछता है कि उसका ड्रीम क्या है। तो यीजुआंग कहता है कि जब मैं ये कहता हूँ कि मुझे तुम्हारे साथ हमेशा काम करना है तो वो सच है, मैं ओल्ड होते वक्त भी तुम्हारे साथ काम करना चाहता हूँ और दुष्विता जैसा और भी सेंसेशनल सॉन्ग तुम्हारे साथ बनाना चाहता हूँ। तो शुगा कहता है कि इस तरह के सॉन्ग कभी कभी किस्मत से ही बनते हैं। फिर शुगा यीजुआंग से ऑटोग्राफ देने के लिए बोलता है, तो यीजुआंग कहता है कि ऑटोग्राफ? तो शुगा कहता है कि लास्ट टाइम तुमने ऑटोग्राफ कब दिया था? फिर शुगा कहता है कि मैं क्रेडिट कार्ड के साइन की बात नहीं कर रहा हूँ। तो यीजुआंग कहता है कि मैंने बहुत साल पहले किया था। और तभी शुगा के अंदर यहाँ युंजी की आत्मा आ जाती है और कहती है कि यीजुआंग ओप्पा क्या मुझे ऑटोग्राफ मिल सकता है? और फिर तुरंत युंजी की आत्मा शुगा के अंदर से चली जाती है। फिर यीजुआंग साइन करता है और इसके बाद दिखाया जाता है कि शुगा के सक्सेसफुल टूर की वजह से शुगा की टीम शुगा को एक प्लेज देती है शुगा के एफर्ट को अप्रिशिएट करने के लिए। फिर इसके बाद शुगा अपना लास्ट मैसेज हम आर्मी को देता है, जिसे मैं ऑलरेडी प्रीवियस वीडियो में हिंदी में Explain कर चुकी हूँ। शुगा या आर्मी से कहता है कि प्लीज़ थोड़ा सा और वेट कर लो एंड फिर आप हम सेवन मेंबर्स को एक साथ स्टेज पर फिर से देखोगे। और फिर यहाँ शुगा के सुचविता शो की जर्नी का एक वीडियो दिखाया जाता है एंड शुगा का लास्ट सत्ताईस Suchwita episode यही ख़त्म हो जाता है। तो दोस्तों आपको मेरी एक्सप्लेनेशन और शुगा एंड यीजुआंग का साथ में ये लास्ट Suchwita episode कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताना। तो मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट वीडियो के साथ। Till then bye bye.